नमस्कार दोस्तों स्वागत आपको मारे चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप पियन मंडल यूनिवर्सिटी से हैं और आप 2016-2019 की सेशन में आपका एडमिस्जन हुआ है और आपका उसके लिए पार ठटका जो है एक्जाम का रूटिन जो है वो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखें ताकि आप समझ पाएं आपका अख्रप्जाक कौन सा डेट को है और कौन सा सिटिंग में है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं देखिए दोस्तों यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूँ फर्स्ट डेट जो है वह ग्यारा तारि को एका 17 ते तारिक को जू है सी गूप Kा एग्जाम होगा 18 तारीक को एक गूप का 20 तारीक कोौछी की घूलूप का 21 तारीक कर वाद 20 तारीक को खाएं टोपल democrat Kalau do ऑद देख देखें आप 24 तारीक को जी कह एक same होगा कि उसके बाद मैं आपको बताता हूं आप सब्जेक्ट के बारे में कौन सा सब्जेक्ट किस का कब होगा और कौन सा सिटिंग में होता है तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं 11 जनवरी 2020 को फर्स सिटिंग में यानि कि 10 a.m. से 1 p.m. के बीच में जो भाई आर्ट्स लिए हु हुआ है उसका फर्स सिटिंग में होगा हिस्ट्री और इकनोमिक्स आर्ट्स में जो हिस्ट्री और इकनोमिक्स लिया हुआ है उसका फर्स सिटिंग में होगा और साइंस में जो बोटनी लिया हुआ है या फिजिक्स लिया हुआ है उसका भी फर्स सिटिंग में होगा लोटनी और फिजिक्स चल एक आया देखते हैं ग्यारत रिक को सेकंड शिटिंग में क्या है सेकंड शिटिंग में आपको देखेंगे कोमर्स वाले के लिए हैं जो एवी टी गूरूप के जो भी आ रहे हैं उसके बाद आर्ट वाले के लिए आर्ट्स में जो rural subject लिया हुआ है उसका है second sitting में और जो philosophy लिया हुआ है आर्ट्स में जो philosophy लिया हुआ है उसका भी 11 तारिक को second sitting में उसका exam होने वाला है उसके बाद चलिए चलते है next date में उसके बाद अगला exam होने वाला है 16 जनवरी 2020 को आर्ट्स वाले का first sitting में exam होगा और वह subject होगा sociology और home science का जहां से देखें दोस्ताँ sociology और home science जिसका भी है उसका sociology जिसका है उसका इसका इसका सोला तारिक को exam होगा arts का और science वाले का जो chemistry लिये हुए है उसका सोला तारिक को exam होगा first sitting में और second sitting में अगर आप देखेंगे second sitting में यहां पर लिखा हुआ anthropology जो anthropology लिया हुआ है arts के लिए उसके लिए second sitting में exam होगा चलिए चलते हैं नेक डेट में सोलक के बाद आपको नेक डेट होगा वह 17 को exam होने वाला है कि आपको आपको होने वाला है हूं साइन्स को सब्सक्रा को फार्स सिटिंग में होम साइन्स है आठ्स एस्टुएंड के लिए और science के एस्टुएंड के लिए कोई भी subject नहीं है 17 के date में है चलते हैं second sitting में a second sitting में सेकéndर सीटिंग में 70 को आर्ट का जो है ये-ई a cog सब्जेक्ट लिए ह्यां 16 17 और नेक्ट डेट आता है 18 जनवरी को 18 जनवरी को चो आर्ट के जो मैंट लिया हुआ है आस मैं मैंज लिया हुआ है उसके लिए 18 जनवरी को से, भुस सीटिंग में जमervices पहुने वाला है और Science वाले के लिए जो Math and Geology लिया हुआ है उसके लिए Science के लिए भी उने वाला है फॉर्स सिटिंग को और यह date होगा अठारा सोड़ हाँ अठारा जनवरी को उसके बाद Commerce के लिए भी है Commerce का भी जो ABCD Group का आदा है उसके लिए भी Exam होने वाला आपको अठारा जनवरी उसके आर्ट का य॒ किवी होगा आउसको बिसके बार नेक्ट ड्ट पर चलते हैं बीच जन्वरी को बिस जन्वरी को आट sebenern के लिए जो संथ्योजी लिए हुए हैं बीचaint अबर defensive को जो सेंधा जी लिया हुआ है उसके लिए भी 20 तारी को फास्ट सीटिंग में होगा उसके बाद चलते हैं नेक्स डेट को 21 जन्वरी को एस्टेटिक्स जो लिया हुआ है आर्ट के लिए उसके लिए भी फास्टिंग में होगा और साइंस के लिए भी फास्टिंग में जो एस्टेटिक्स में आ रहे हैं चलते हैं 21 तरी को 2nd city में 21 तरी को सेकेंड सीटिंग में 아refs डीयेंट के लिए जो घेयर ढंब जो आर्ट से के लिए है उसका एक्जाम होगा 21 जनवारी को से लाव negotiator कि चलते हैं 22 सिस्टरेंट के लिए जो हैं नोगत उसक को ना मेंInर उसका इचलते हैं ऑशाइब लास्ट रेट्ट होगा आपको 24 तारुख चौविस जनवरी, 24 जनवरी को आर्स वाले के लिए फार्स सिटिंग में कोई भी सब्जेक्ट नहीं है फार्स सिटिंग में 24 तरह को साइंस वाले का होगा जो जी के जी अस होगा जी के का एक्जाम होगा वो फार्स सिटिंग में होगा साइंस वाले के लिए और कोमर्स वाले के लिए और आर्ट्स वाले के लिए 24 तरी को second sitting में जीके का exam होगा तो दोस्तों यह था आपका exam के लिए जो पार्टर का exam का schedule आपको निकल गया है तो दोस्तों आप इसके लिए पूरे त्यार रहें आपकी exam होने वाली है तो दोस्तों आप अमारे इस चैनल पर नए हैं तो मारे इस चैनल को subscribe कर लें ताकि मैं आपको इस तरह की और भी जानकरी देशक्ते निवाद